So hello guys welcome back to another episode of Indian football और आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं हीरो isl का रिमेनिंग सीजन से जुड़ी कुछ बड़े और ह्यूज अपडेट के साथ पॉइंट्स टेबल और प्लेऑफ से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। तो आज गई सबसे पहला अपडेट्स एससी ईस्ट बंगाल की तरफ से निकल कर आए हैं। तो finally red and gold brigade ने यहाँ पर गाइस उनका न्यू असिस्टेंट मैनेजर का नाम रिवील कर दिया है। और अब रिमेनिंग isl सीजन के लिए एससी ईस्ट बंगाल का न्यू असिस्टेंट मैनेजर होने वाले हैं फॉर्मर केरला ब्लास्टर्स एफसी का मिडफील्डर और जमशेदपुर एफसी का former assistant manager Victor Pulga. Next guys जो अगला अपडेट्स निकल कर आए हैं वो जुड़ी है chennaiyin FC के साथ। तो chennaiyin FC के लिए फिलहाल यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा बैड न्यूज सामने निकल कर आए हैं, क्योंकि उनका मिडफील्डर व्लादिमीर कोमैन जो ऑलरेडी मसल इंजुरी के चलते मुंबई सिटी एफसी के खिलाफ एक मैच मिस कर चुका है, सेम उसी मसल इंजुरी के चलते वो एफसी गोवा के खिलाफ भी एक और मैचेस मिस करने वाले हैं। यानी कि कल जो मैचेस होने वाले हैं Chennaiyin FC versus FC Goa के बीच में, उस मैच के अंदर भी chennaiyin FC के लिए व्लादिमीर कोमैन अनअवेलेबल रहने वाले हैं। एंड गाइस इसके अलावा chennaiyin FC का ही एक और डिफेंडर मोहम्मद साजिद धोत वो भी मसल इंजुरी के चलते ही एटलीस्ट एक महीने के लिए बाहर हो चुका है। और इन दोनों ही प्लेयर्स का इंजर्ड होना गाइस कहीं ना कहीं chennaiyin FC को बहुत बड़ा नुकसान भी पहुंचाएगा। नेक्स्ट अगर बात किया जाएगा इस एक isl लेजेंड और Northeast United FC का ब्राजीलियन मिडफील्डर marcelinho के बारे में, तो marcelinho ने यहाँ पर राजस्थान यूनाइटेड फुटबॉल क्लब और Northeast United FC दोनों ही टीमों को लेकर एक बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट दिया है, जहां पर marcelinho ने यह बताया है कि फिलहाल राजस्थान यूनाइटेड फुटबॉल क्लब का जिस तरीके का मैनेजमेंट है उस मैनेजमेंट के साथ वो कभी भी दोबारा राजस्थान यूनाइटेड फुटबॉल क्लब के साथ ज्वाइन नहीं करने वाले हैं। और दूसरा स्टेटमेंट के अंदर उन्होंने Northeast United FC का मैनेजमेंट और हेड कोच खालिद जामिल के बारे में काफी तारीफ किया है। यहाँ पर उन्होंने ये बताया है कि Northeast United FC का मैनेजमेंट उनके लिए एक परफेक्ट मैनेजमेंट है और इस मैनेजमेंट के साथ वो अपने आप को कंफर्टेबल भी महसूस करते हैं। साथ में उन्होंने as a head coach Khalid Jamil और फुल सपोर्टिंग स्टाफ का भी तारीफ किया है। उसके बाद गाइस मुंबई सिटी एफसी के साथ जो लालियनजुआला छांगते का लोन डील है उसके बारे में भी यहाँ पर एक बहुत बड़ा अपडेट्स निकल कर आए हैं। और वो अपडेट्स ये है कि Mumbai city FC as a loan fee के तौर पर chennaiyin FC को लगभग एक करोड़ बीस लाख रुपए एज ए लोन फी के तौर पर पे करने वाले हैं। नेक्स्ट अगर बात किया जाए गाइस isl 2021-22 का प्लेऑफ्स राउंड के बारे में, तो यहाँ पर गाइस एक ही साथ दो टीम मैथमेटिकली isl 2021-22 का प्लेऑफ राउंड से हो चुका है बाहर, जिनमें से पहला टीम है गाइस Northeast United FC, जिन्होंने इस सीजन के अंदर अभी तक 16 मैचेस खेला है लेकिन सिर्फ दो ही मैचेस जीता है और चार मैचेस ड्रॉ किया है, लेकिन सबसे ज्यादा 10 मैचेस इन्होंने हारे हैं। और अगर गोल्स के बारे में बात किया जाएगा तो सिर्फ 19 गोल इन्होंने स्कोर किया है और सबसे ज्यादा 35 गोल कंसीड किया है। और इसी खराब प्रदर्शन के चलते Northeast United FC 16 मैचों में सिर्फ और सिर्फ 10 पॉइंट के साथ बन चुका है इस सीजन का पहला टीम जो हो चुका है प्लेऑफ्स राउंड से बाहर। उसके बाद गाइस isl इक्कीस बाईस का प्लेऑफ राउंड से बाहर होने वाली दूसरा टीम बन चुका है एससी ईस्ट बंगाल। और एससी ईस्ट बंगाल ने भी अभी तक 16 मैचेस इस सीजन के अंदर खेला है, जिनमें से सात ड्रॉ किया है, आठ हारे हैं और सिर्फ और सिर्फ एक ही मैचेस के अंदर इन्होंने जीता है। और 16 मैचों में 10 पॉइंट के साथ SC East Bengal points table का दसवें नंबर पर मौजूद है और इनसे सिर्फ एक कदम नीचे यानी कि बटन ऑफ द टेबल पर मौजूद है Northeast United FC. और यही रीजन है कि सीजन का प्लेऑफ राउंड से यही दोनों टीमें सबसे पहले और पूरी तरीके से मैथमेटिकली बाहर हो चुका है। तो चलिए आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छे लगे तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर कर देना। कोई भी जानकारी के बारे में अगर आपके दिमाग में कुछ भी कंफ्यूजन है तो मुझे नीचे कमेंट करके जरूर पूछना, मैं आपको आंसर देने का कोशिश करूंगा। और Indian football से रिलेटेड ऐसे ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स जानने के लिए आप कर सकते हो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन, और फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक शेयर एंड फॉलो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए बाय बाय।